Hello everyone, आइए हम लोग आज class ten math doctor Manohar re में exercise seven E exercise seven E question number तेरह एक्टिविटी क्वेश्चन है। कृष्णा नगर के एक सेकेंडरी स्कूल के कक्षा दस के विद्यार्थियों को उनके बागवानी क्रियाकलाप के लिए एक आयताकार भूखंड दिया गया। ये ए बी सी डी एक आयताकार भूखंड है, उसको दिया गया। गुलमोहर की पौध को परस्पर एक मीटर की दूरी पर इस भूखंड की परिसीमा पर लगाया जाता है। गुलमोहर के वृक्ष हैं, पौधे हैं जो इस आयताकार भूखंड के परिसीमा यानी बाउंड्री पर मतलब किनारे किनारे लगाया गया है। यहाँ पर ऐसे ये परस्पर एक एक मीटर की दूरी पर हैं, ये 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 एक एक मीटर की दूरी पर हैं। इस भूखंड के अंदर एक त्रिभुजाकार घास लगा हुआ है, ये है पी क्यू आर, घास लगा हुआ लान है, लान है, जैसा कि आकृति में दर्शाया गया। विद्यार्थियों को भूखंड के शेष भाग में फूलों के पौधे के बीज बोने हैं। ये जो भाग बचा हुआ है इसमें फूलों के पौधे के बीज बोना है। तो क्वेश्चन नंबर एक कह रहा है कि ए के ए को ए को मूल बिंदु मानते हुए त्रिभुज के शीर्षों के निर्देशांक ज्ञात कीजिए। इसको मूल बिंदु मानते हुए इस त्रिभुज के शीर्षों के निर्देशांक ज्ञात करना है। फिर सेकंड है, यदि मूल बिंदु सी हो, अगर मूल बिंदु सी हो जाए तो त्रिभुज पी क्यू आर के शीर्षों के निर्देशांक क्या होंगे। चलिए, मूल बिंदु ए हो, जब जब मूल बिंदु ए हो तो निर्देशांक क्या होंगे? तो निर्देशांक देखिए, इसको निर्देशांक को ज्ञात करने का और कोई तरीका नहीं है। आ, हम लोग इसको नाप नाप करके लिखेंगे। ठीक है, स्केल से ये देख लेते हैं। जब ए है तो ये एक्स अक्ष हो जाएगा, है ना, ये एक्स अक्ष हो जाएगा और ये वाई अक्ष हो जाएगा। तो P की बात करें तो P के लिए देखिए चौथे वृक्ष के समान था, यानी x का मान चार और इधर एक दो तीन चार पाँच छः, छः है, ये हो गया। Q का मान यहाँ पर ये तीन दिख रहा है, तीन, Y का मान दो दिख रहा है, R छः और इधर से पाँच, चार छः तीन दो और छः पाँच। ये तो जब A मूल बिंदु रहेगा तब। अगर कि C मूल बिंदु हो जाता है, यानी कि इसको क्या किए एकदम पूरा रोटेट कर दिए, C यहाँ जाएगा A यहाँ चला जाएगा, तो जब ये C घूम करके यहाँ आ गया तो ये एक्स अक्ष हो जाएगा और ये वाई अक्ष हो जाएगा। ऐसा मत करिएगा कि इसी को C C को मूल बिंदु मान लें, ऐसे खींच दें तो ये वाई अक्ष के नीचे वाला और ये एक्स अक्ष का नेगेटिव वाला, ये नेगेटिव, ये वाई अक्ष का नेगेटिव वाला, ऐसा मत करिएगा। इसको घुमा देंगे, मूल बिंदु कह रहा है कि इसको मूल बिंदु मान लिया जाए तो ये एक्स अक्ष हो जाएगा और ये वाई अक्ष हो जाएगा। तो जब मूल बिंदु सी हो तो निर्देशांक पी क्यू आर, इसमें ये देख लीजिए, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह, एक्स का मान बारह और वाई का मान ऐसे लेंगे आप दो, क्यू एक ज़्यादा है तेरह, और इधर आ जाएंगे, इधर आ जाएंगे क्यू यहाँ पर एक दो तीन चार पाँच, तेरह पाँच तेरह छः, ये पौधा है तो एक दो तीन चार पाँच छः, तेरह छः, और इसके लिए एक दो तीन चार पाँच छः सात सात आठ नौ दस, दस ग्यारह दस हो गया, और ये यहाँ जाएगा तीन, दस तीन। तो दोनों कंडीशन में त्रिभुज पी क्यू आर के निर्देशांक मिल गए हमको, बारह दो तेरह छः दस तीन, ठीक है, निर्देशांक मिल गए। दोनों कंडीशंस में हमको क्या करना है, त्रिभुज का क्षेत्रफल ज्ञात करना है और हमको ये देखना है कि क्या दिख रहा है उसमें, मतलब क्या संबंध बन रहा है दोनों में, दोनों कंडीशन में। तो मूल बिंदु ए होने पर क्षेत्रफल, बिंदु मूल बिंदु मूल बिंदु ए होने पर क्षेत्रफल बराबर चार छः तीन दो छः पाँच, और इसे क्लोज कर देंगे, बराबर क्या हो रहा है, इसका गुणा इसमें चार दूना आठ, इसका गुणा इसमें प्लस पाँच तीन पंद्रह, इसका गुणा इसमें प्लस छत्तीस, माइनस छः त्रिक अट्ठारह, माइनस दो छः बारह और माइनस पाँच चौका बीस, क्या हो गया पंद्रह आठ तेईस, तेईस छत्तीस उनसठ, माइनस अठारह बारह तीस, बीस पचास। अच्छा एक बटा दो भी यहाँ पे रहेगा, कितना हो गया नौ बटे दो। ये तो कब है, जब मूल बिंदु ए है। जब मूल बिंदु सी हो हो होने पर क्षेत्रफल बारह दो, तेरह छः, दस तीन और बारह दो, एक बटा दो, बारह छः बहत्तर, तेरह तीन उनतालीस, दस दूना बीस, माइनस तेरह दूना छब्बीस, दस छः साठ और बारह तीन छत्तीस, नौ दो ग्यारह, तीन तीन छः सात छः तेरह, माइनस छः छः बारह, चार छः दस दो बारह, एक सौ इकतीस में से एक सौ बाईस घटेगा तो नौ और बटे में दो हो जाएगा, वर्ग इकाई होगा ये, ये भी वर्ग इकाई। अच्छा, हम देख रहे हैं दोनों कंडीशंस में क्षेत्रफल बराबर आ गया और आना भी चाहिए भाई। इस त्रिभुज का निर्देशांक चाहे ए को मूल बिंदु मान ले या सी को मूल बिंदु मान ले या इसको मान ले या इसको मान ले, वो तो भूखंड उतना ही है ना, त्रिभुजाकार है तो चाहे जिस विधि से भी निकाले क्षेत्रफल बराबर ही आना चाहिए। अगर बराबर नहीं आता तो गलत हो जाता। तो चलिए यहाँ पर बराबर है तो यहाँ पर लिखेंगे प्रत्येक दशा में क्षेत्रफल नौ बटे दो वर्ग इकाई लिखेंगे, प्रत्येक दशा में क्षेत्रफल बराबर नौ बटे दो वर्ग इकाई। ठीक, ये आंसर हो जाएगा। आइए देखते हैं क्वेश्चन नंबर चौदह। इस एक्सरसाइज का लास्ट क्वेश्चन भी है, बल्कि निर्देशांक चैप्टर का भी लास्ट क्वेश्चन है। बड़ा इंटरेस्टिंग सवाल है और एक तरह से कहिए कि ये त्रिभुज के सारे पार्ट को एक क्वेश्चन में समाहित कर दिया है। बहुत कुछ इसमें सीखने को मिलेगा। तो आइए देखते हैं। मान लीजिए ए बी सी एक त्रिभुज के शीर्ष है और निर्देशांक दिया हुआ है। हमने ए बी सी ले लिया, ए का निर्देशांक चार दो, बी का छः पाँच और सी का एक चार है, एक चार है। तो पहला क्वेश्चन कर रहा है कि ए से होकर जाने वाली माध्यिका बी सी से डी पर मिलती है। ए से होकर जाने वाली माध्यिका B C से बिंदु D पर मिलती है। माध्यिका मतलब क्या होता है? किसी भी त्रिभुज के शीर्ष से खींची गई माध्यिका उसके सामने वाली भुजा के मध्य बिंदु से मिलता है। ए से खींची गई माध्यिका B C के मध्य बिंदु से मिलता है, मिलेगा। तो अब D का निर्देशांक ज्ञात करना है तो सिंपल से है, D का निर्देशांक मतलब B और C के मध्य बिंदु का निर्देशांक। ठीक है, तो सॉल्यूशन में फर्स्ट पार्ट है, यहाँ लिखेंगे B यानी कि सिक्स फाइव और C यानी कि वन फोर के मध्य बिंदु D का निर्देशांक। देखिए ये एक्स वन ले लेते हैं इसको, y one x two y two, तो क्या होता है x one plus x two बटा में दो और y one plus y two बटा में दो। मान रख दें छः प्लस एक बटा में दो और पाँच प्लस चार बटा में दो, यानी कि ये हो गया सात बटा दो और नौ बटा दो। ये तो फर्स्ट का हो गया, ये तो फर्स्ट का आंसर हो गया। सेकेंड में क्या कर रहा है, सेकेंड में कर रहा है एडी पर स्थित ऐसे बिंदु का निर्देशांक ज्ञात कीजिए कि एपी संबंध पीडी बराबर दो संबंध एक। एडी पर एक बिंदु P है, मान लिया कि यहां पर है, P ऐसा है कि एपी और पीडी में दो संबंध एक का निर्देशांक यानी कि दो है, ये एक है। तो इस बी पी बिंदु का निर्देशांक ज्ञात करना है, तो हम क्या करेंगे, ये एक्स वन वाई वन इसका निकल ही गया, एक्स टू वाई टू हो जाएगा और ये एम हो जाएगा, ये एन हो जाएगा। क्या क्या होगा देखिए, एक्स वन बराबर चार, वाई वन बराबर दो, फिर x two y two, x two बराबर सात बटा दो एंड वाई टू बराबर नौ बटा दो। यम कितना है, यम दो है और एन एक है। तो P का निर्देशांक P का निर्देशांक क्या हो जाएगा, m x two plus n x one बटे में अंतर विभाजन है ना, अंदर ही है, एक रेखा के अंदर ही विभाजन हो रहा है। फिर m y two plus n y one बटे में m plus N, ये तो फॉर्मूला हो गया। मान रख देते हैं, m m का मतलब दो गुणे एक्स टू सात बटा दो प्लस एन वन और x one y two x two इतना और एक्स वन चार है, अब बटे में टू प्लस वन, ये तो हो गया इसका। और वाई वाई के लिए m का मान दो, वाई टू नौ बटे दो प्लस एक गुणे वाई वन दो बटे में दो प्लस एक, कितना हो जाएगा देखिए, ये दो से दो कट गया तो ऊपर हो जाएगा सात चार ग्यारह बटा तीन और नौ दो ग्यारह बटा तीन। अच्छा ये बराबर आ गया ग्यारह बटा तीन ग्यारह बटा तीन। ये हो गया हमारे क्वेश्चन नंबर दो का आंसर, यानी कि P का निर्देशांक ग्यारह बटा तीन ग्यारह बटा तीन होगा। अब क्वेश्चन नंबर ये थर्ड पार्ट देखते हैं। थर्ड पार्ट में क्या कह रहा है, माध्यिकाओं बी ई और सी एफ पर ऐसे बिंदुओं Q और आर के निर्देशांक ज्ञात कीजिए कि बी क्यू संबंध क्यू ई बराबर दो संबंध। अब ये कह रहा है कि बी ई बी ई और सी एफ, बी ई पर एक बिंदु क्यू स्थित है और सी एफ पर एक बिंदु आर स्थित है और ये दो एक दो एक के अनुपात में विभाजित है। तो आर और क्यू, क्यू और आर का निर्देशांक ज्ञात करना है। तो थर्ड पार्ट के लिए हम बी ई की बात करें, पहले ई का निर्देशांक क्या हो जाएगा, बी ई में ई का निर्देशांक, ई का निर्देशांक डायरेक्ट मैं करूंगा चार प्लस एक बटा दो, दो प्लस चार बटा दो बराबर पाँच बटा दो और तीन। इसी तरह से एफ का निर्देशांक निकाल लें, मध्य बिंदु है ना तो एकदम आसान चीज होता है। इसका चार प्लस छः बटा दो और दो प्लस पाँच बटा दो, यानी कि ये हो गया पाँच और ये हो गया सात बटा दो। चलिए ये तो अब इसका निर्देशांक पता हो गया। तो Q का निर्देशांक के लिए क्या करेंगे, एम दो एन एक एक्स वन वाई वन और ये हो जाएगा एक्स टू वाई टू। तो एक का मैं निकाल दे रहा हूँ, एक इसी प्रकार लिख देंगे। इसके लिए हम x one y one x two y two ले लेंगे। तो Q के निर्देशांक के लिए Q के लिए एक्स वन बराबर छः, वाई वन बराबर पाँच, एक्स टू बराबर पाँच बटा दो एंड वाई टू बराबर तीन, एम बराबर दो, एन बराबर एक। ये हो गया। तो ई का निर्देशांक, सॉरी क्यू का निर्देशांक, वही फार्मूला किसका कम हो गया, m x two plus n x one बटे में एम प्लस एन और m y two plus n y one बटे में एम प्लस एन बराबर, मान रख दें एम दो एक्स टू पाँच बटा दो प्लस एन एक एक्स वन, एक्स वन कितना है छः बटे में दो प्लस एक, इधर एम यानी कि दो, वाई टू तीन प्लस एन एक और वाई वन पाँच बटे में दो प्लस एक, तो कितना हो जाएगा या पाँच छः ग्यारह बटा तीन, दो तीन छः पाँच ग्यारह, ग्यारह बटा तीन, ग्यारह बटा तीन। इसी प्रकार आर का भी निकल, सॉरी क्यू का हो गया, आर का है। इसी प्रकार आर का निर्देशांक भी यही आएगा। इसी प्रकार आर का निर्देशांक। जैसे ये निकाले हैं ना उसी तरह से निकालेंगे आप तो यही आएगा, कितना, ग्यारह बटा तीन, ग्यारह बटा तीन। थर्ड हो गया। फोर्थ में कह रहा है कि आप क्या देखते हैं, क्या देखा गया हम लोग, क्या देखे, P का निर्देशांक ग्यारह बटा तीन, ग्यारह बटा तीन, Q का निर्देशांक ग्यारह बटा तीन, ग्यारह बटा तीन, R का निर्देशांक ग्यारह बटा तीन, ग्यारह बटा तीन। इसका मतलब ये हुआ कि P Q R अलग अलग न होकर के एक ही बिंदु के निर्देशांक है, एक ही है। यहाँ पर लिखेंगे फोर्थ पार्ट जो हमारा क्वेश्चन होगा, लिखेंगे P Q R एक ही बिंदु है। ठीक है, ये तो हो गया। अब ये फिफ्थ के लिए हमको जगह चाहिए, जगह, अच्छा इसको मैं मिटा दूँ, ये तो हो गया ना, इसको मैं मिटा दे रहा हूँ। फिर उसके बाद अब तो इतना हो गया है। स्क्रीनशॉट लेना हो तो आप लोग इसको पॉज करके देख सकते हैं। पांचवा पार्ट है, यदि अब जो है यदि a बराबर, अब ये यहां पर खत्म हो गया ये, अब ये x one y one x two y two and ये है एक्स थ्री वाई थ्री। तो त्रिभुज ए बी सी के शीर्ष है तो उस त्रिभुज के केंद्र के निर्देशांक ज्ञात कीजिए। अच्छा एक चीज देखिए, पिछले वाले पार्ट में हमको थोड़ा सा बताना चाहिए था, जब त्रिभुज की तीनों माध्यिकाएं जब त्रिभुज की तीनों माध्यिकाएं एक साथ खींची जाती हैं तो वो तीनों एक ही बिंदु से होकर जाती हैं। अभी हम लोग देखें ये भी माध्यिका था ए डी, बी ई भी माध्यिका, सी एफ भी माध्यिका, और दोनों माध्यिकाएं एक ही बिंदु जो पी क्यू आर हम अलग अलग निकाले थे निकाले थे कि मान लीजिए पी पर मिलता है, क्यू पर मिलता है, आर पर मिलता है, तो हम देखें कि तीनों पी क्यू आर अलग अलग ना होकर के बल्कि एक ही बिंदु है। तो इसका मतलब कि किसी त्रिभुज की माध्यिकाएं, त्रिभुज की तीनों माध्यिकाएं एक ही बिंदु से होकर गुजरती हैं, और तीनों माध्यिकाएं जिस बिंदु से होकर गुजरती हैं उसको त्रिभुज का केंद्रक कहा जाता है। ठीक है, ये तीनों माध्यिकाएं एक ही बिंदु से कब गुजरी थी? जब वह बिंदु माध्यिका को दो संबंधे एक के अनुपात में विभाजित किया था। ठीक है, दो संबंधे एक के अनुपात में विभाजित किया था, यानी कि हमको इस तरह से त्रिभुज मिल जाएगा। ये अगर मध्य बिंदु है है ना, तो ए बी सी डी और इसका माध्यिका मान लीजिए ये है दो संबंधी एक के अनुपात में, और यह केंद्रक हो जाएगा। मान लेते हैं कि ये ओ है। तो इसमें हमको करना क्या होगा, खींचेंगे माध्यिका तो एक यहाँ से जाएगा और एक यहाँ से ऐसे जाएगा, तो हम एक ही से लेकर के काम कर रहे हैं। जो इस माध्यिका के द्वारा ये आएगा वही इससे भी आएगा, वही इससे भी आएगा, तीनों से आना है, तो हम एक ही को लेकर के हल करें, कोई दिक्कत नहीं है। ये निर्देशांक हमारा है x one y one x two y two और ये हो जाएगा एक्स थ्री वाई थ्री। ये डी मध्य बिंदु है, तो मध्य बिंदु का निर्देशांक क्या हो जाएगा, बी यानी कि x two y two, C x three y three के मध्य बिंदु डी का निर्देशांक क्या हो जाएगा, x two plus x three बटा दो, x two plus x three बटा में दो और y two plus y three बटे में दो।
ये तो मध्य बिंदु का निर्देशांक हो गया, ठीक है। अब इसका निर्देशांक ज्ञात करना है तो ये एक्स वन वाई वन, ये एक्स टू वाई टू और ये एम और ये एन हो जाएगा, ठीक है। तो लिखेंगे ओ का निर्देशांक, यही केंद्रक भी हो जाएगा। छोड़िए हम केंद्रक नहीं लिख रहे हैं, केंद्रक पूछ रहे हैं, हाँ केंद्रक बताए थे। केंद्रक किसे कहते हैं? त्रिभुज की तीनों माध्यिकाएं जिस बिंदु से होकर गुजरती हैं उसको उस त्रिभुज का केंद्रक कहते हैं। तो केंद्रक ओ का निर्देशांक क्या हो जाएगा? निर्देशांक का formula m x two plus n x one बटे में m plus n, m y two plus n y one बटे में m plus n, m m दो है और एन एक है, दो गुणे एक्स टू, एक्स टू ये हो जाएगा x two plus x three बटे में दो प्लस एन वन और एक्स वन, एक्स वन का मतलब ये, अच्छा एक्स वन हमारा यहाँ है ना, एक्स वन वाई वन और इसको एक्स टू वाई टू लिए थे, एक्स टू वाई टू ये हो गया, एक्स वन वाई वन तो अपनी जगह पे है, बटे में एम प्लस एन यानी टू प्लस वन। इसी तरह से एम वाई वाले के लिए एम का मान दो, वाई टू, वाई टू का मतलब डी का निर्देशांक ये ये y two, y two plus y three बटे में दो प्लस एन, एन और वाई वन, वाई वन तो मतलब वाई वन है बटे में टू प्लस वन। ये कट गया, ये कट गया, क्या मिला देखिए, x one plus x two plus x three बटा में three, y one plus y two plus y three बटा में three, x one plus x two plus x three बटा में three, y one plus y two plus y three बटा में थ्री। यही निर्देशांक हो जाएगा किसका, त्रिभुज के केंद्रक का। देखिए हमने एक से लिया है तो ऐसा मत करिएगा कि आ, केंद्रक तो तीनों माध्यिकाओं को इसी जगह से तीनों माध्यिकाएं होकर जाएंगी, इसको खींचेंगे तो इसको खींचेंगे थे तो, और किसी भी माध्यिका का उपयोग अगर केंद्रक निकालने में करते हैं तो एक से भी केंद्रक ज्ञात कर सकते हैं। इस माध्यिका का जो केंद्रक होगा वही इसका भी होगा, वही इसका भी होगा, ठीक।